आपने तो सुना ही होगा कि सब्जियों का राजा कद्दू राजा, यानी कि kashifal। तो अगर कद्दू के इन फायदों से आप अनजान हैं तो ज़रूर देखें ये वीडियो, अंत तक देखना ये वीडियो। kashifal की सब्जी बहुत ही सुंदर और स्वादिष्ट, kashifal जितना देखने में सुंदर और लगता है उतना ही अंदर से जब इसकी सब्जी बनती है ना तो बहुत स्वादिष्ट बनती है। अक्सर बहुत कम लोगों को ही कद्दू की सब्जी पसंद होती है, लेकिन आपको जानकर आश्चर्य होगा कि कद्दू में कुछ ऐसे पोषक तत्व पाए जाते हैं जो किसी दूसरी सब्जी में नहीं पाए जाते हैं। साधारण सी दिखने वाली ये सब्जी सेहत के लिए बेहद लाभकारी होती है। अक्सर बहुत कम लोगों को ही कद्दू की सब्जी पसंद होती है, लेकिन आपको जानकर आश्चर्य हुआ कि कद्दू में कुछ ऐसे पोषक तत्व पाए जाते हैं जो दूसरी सब्जियों में नहीं मिलते हैं। तो साधारण सी दिखने वाली ये सब्जी सेहत के लिए बेहद लाभकारी होती है। कद्दू में vitamin B six, fibre, folate, vitamin A, vitamin C, potassium, copper, magnesium और विटामिन ई आदि पोषक तत्व पर्याप्त मात्रा में होते हैं। कद्दू का सेवन करने से इम्यून सिस्टम बूस्ट होने से लेकर त्वचा और बालों की खूबसूरती बढ़ने जैसे अनेक फायदे होते हैं। आइए आपको कद्दू खाने के अनेक फायदों के बारे में बताते हैं। तो खूबसूरती बढ़ाता है कद्दू। कद्दू सिर्फ खाने के लिए ही इस्तेमाल नहीं किया जाता, ये आपकी खूबसूरती बढ़ाने के लिए भी काफ़ी असरदार साबित होता है। तो आइए आपको बताते हैं कैसे आप कद्दू के इस्तेमाल से पा सकते हैं खूबसूरत स्किन। इसका इस्तेमाल करने के लिए पहले कद्दू को काटकर अच्छे से पीसें। अतः अब इसमें विटामिन ई ऑयल को डालकर अच्छे से मिलाएं। अब इस पैक को अपने चेहरे पर अच्छे से लगाएं और जब ये सूख जाए तो इसे गुनगुने पानी से धोएं अपने चेहरे को। इसके इस्तेमाल से आपकी स्किन पूरी तरह से निखर जाएगी। चेहरे की झुर्रियों की समस्या को करता है दूर। चेहरे की झुर्रियों की समस्या को दूर करने के लिए एक बाउल में दो चम्मच दही लें। अब इसमें एक चम्मच कद्दू का जूस डालकर अच्छे से मिक्स करें और फिर इसे अपने चेहरे पर लगाकर 10 मिनट के लिए छोड़ दें। फिर गुनगुने पानी से अपने चेहरे को धोएं। ऐसा करने से आपकी झुर्रियों की समस्या दूर हो जाएगी। कद्दू के और भी हैं फायदे। लंबे समय तक यंग, लंबे समय तक आपको यंग रहना है तो कद्दू की सब्जी का सेवन कीजिए। जो लोग लंबे समय तक यंग रहना चाहते हैं उनके लिए भी कद्दू का पेस्ट बेहद फायदेमंद साबित होता है, यानी कि सब्जी। एक बाउल में कद्दू का पेस्ट लें। अब इसमें एक चम्मच गुलाब जल, चुटकी भर दालचीनी पाउडर डालकर अच्छे से मिक्स करें। अब इसे अपने चेहरे और गर्दन पर अच्छे से लगाएं और 15 मिनट बाद हल्के गर्म पानी से चेहरे को धो लें। जहाँ जहाँ आपने कद्दू का ये पेस्ट लगाया उसे धो लें। इससे आपकी त्वचा भी जवां दिखाई देने लगेगी। कद्दू में विटामिन ए पर्याप्त मात्रा में होता है, जो आंखों की रोशनी तेज करने के लिए फायदेमंद होता है। एक कप कद्दू का रोजाना सेवन करने से आंखों की रोशनी तेज होती है।
कद्दू में एंटीऑक्सीडेंट पर्याप्त मात्रा में होते हैं, जो कि ऑक्सीडेटिव तनाव को कम करता है और साथ ही इम्यूनिटी बढ़ाता है। यही कारण है कि बीमारियों से बचाने के लिए कद्दू का सेवन लाभकारी होता है। यौन जीवन में खुशहाल। कद्दू में जिंक पर्याप्त मात्रा में होता है, जो कि पुरुषों के यौन जीवन और फर्टिलिटी को बढ़ाने में मददगार होता है। कद्दू का सेवन यौन जीवन को खुशहाल रखने में मदद मददगार होता है।